हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और क्वेश्चन आ गए हैं जो आपको बेहतर बना सकता है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन वाले चैप्टर में। ठीक है, तो क्वेश्चंस देखिए, क्वेश्चन देखेंगे तो समझेंगे तो आपको आइडिया मिलेगा। तो मैं इसका पहले तो यहाँ पर सॉल्यूशंस देने वाला हूँ। और सॉल्यूशन क्या है, देखिए A for an AP the possible value ये दिया हुआ है इज, अगर ऐसे दिया हुआ है तो इससे क्या मिलेगा वो पहले देख लीजिए। ठीक है, पॉसिबल वैल्यू क्या हो सकती है, इन चारों में से पॉसिबल वैल्यू पूछा है तो देखिए पहले दिया है क्या, एस एन, फिर minus two S N minus one, फिर plus S N minus two, ये दिया हुआ। ठीक है, अब यहाँ पर अगर मुझे ये पता करना है, पहले थोड़ा सा देखते रहिए, आपको सब आइडिया मिल जाएगा। मैं इसको लिखता हूँ, देखो एस एन है, अब यहाँ पे देखिए ये जो two S N minus one है इसको दो अलग अलग लिख देते हैं, एस माइनस वन फिर माइनस लिख लेते हैं एस माइनस वन, और यहाँ पे प्लस क्या है S N minus two. Clear. अब यहाँ पे देखिए और थोड़ा सा तोड़ते हैं कि ताकि आपको आइडिया मिले। ये एक को रहने दीजिए, इनमें से माइनस, इसको पहले एक बार मैं लिख लेता हूँ। देखिए S N minus S N minus one, अब इसको थोड़ा सा तोड़ लेते हैं, माइनस कॉमन कर लेंगे तो ये क्या होगा, ये वाला प्लस हो जाएगा एस एन माइनस वन और ये वाला माइनस हो जाएगा एस एन माइनस टू। देखिए ना, अब ये मगर माइनस का मल्टीप्लीकेशन करोगे तो ये साइन आ जाएगा कि नहीं, देखिए पहला माइनस और माइनस माइनस प्लस आ जाएगा, तो आइडिया लग रहा होगा, अभी आपको पता चल गया होगा। देखिए ये वाले फॉर्मूले का मैंने बताया था कि ए एन होता है और इस वाले का फॉर्मूला का क्या हो जाएगा, देखिए जो यहाँ पहले होता है ना एन तो ए एन, यहाँ पे पहले ए एन माइनस वन है, देखिए ए एन माइनस वन मतलब ये कह रहा है लास्ट वाले में से उसके पहले वाला अगर माइनस कर दे, जैसे मैंने बताया लास्ट वाले में से एक उसके पहले वाला माइनस कर दे तो डी मिलता है। क्या मिलता है, कॉमन डिफरेंट डी मिलता है। तो यहाँ कौन सा आंसर हो गया, B, B option is the right answer. यही है लॉजिक, यही सब चीजें अगर करते रहेंगे तो हमें बहुत सारे अच्छे क्वेश्चंस हो जाएंगे। देखते रहिए और भी नए क्वेश्चंस के लिए, सो देखते रहिए और अपने दोस्त मित्र को शेयर करना ना भूलें। Thank you.